Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। वीडियो का टाइटल स्टार्टिंग देखकर आप सब लोग समझ ही गए होंगे कि आज का वीडियो क्या है। हाँ जी, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों को, सब लोगों को हमारी शादी में, <laughs> मेरी और दीदी की शादी में। मैंने काफ़ी टाइम पहले, नहीं कुछ दिन पहले और एक वीडियो शेयर किया था जिसमें मैंने शेयर किया था मेरी शादी मतलब किस तरह से देव जी से हुई, आ, कैसे हमारी सगाई हुई, क्या था सब कुछ। तो उस वीडियो पर काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने मुझे कमेंट किया था कि आप अपनी शादी का वीडियो शेयर करना। तो आज फाइनली जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपनी शादी का वीडियो। और वीडियो थोड़ा सा पुराना है क्योंकि इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं है, क्योंकि पंद्रह साल हो गए हैं शादी को, तो इस टाइम इतने अच्छे कैमरास वगैरह नहीं होते थे। बट जैसा है जो है, मैंने कहा चलिए आप लोगों के साथ शेयर कर देती। फिर बाद में मैंने कम्युनिटी में भी डाला था कि कौन-कौन देखना चाहता है मेरी शादी का वीडियो, तो काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने कहा था कि ज़रूर आप शेयर कीजिएगा। तो हाँ जी, ये हूँ मैं दुल्हन के रूप में, और देव जी को आपने स्टार्टिंग में देख ही लिया होगा। तो ये है हमारी शादी का वीडियो। ऐसे लग रहे थे हम दोनों जब दूल्हा दुल्हन बने थे। और मैं ना हमेशा से ही गोलू मोलू रही हूँ, मतलब हेल्दी थी मैं शादी के टाइम में, मोटी थी मैं। और हाँ जी, अभी ये है हमारा घर, मतलब दीदी का घर, और यहाँ से शुरू हो गई है अब शादी की सारी रस्में। इस रस्म को क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, पर इससे ही जो है सारी शादी की रस्में स्टार्ट होती है। और ये है मम्मी जी, और साइड में खड़े हैं ताई जी, बीच में है मेरे बुआ जी। मेरे बुआ जी क्या मतलब देव जी की बुआ जी, देव जी की पांच बुआ जी है, और देव जी के मतलब मेरे ससुर जी और एक उनसे बड़े ताऊ जी। तो दो भाई हैं, पांच बहनें हैं। ठीक है जी, काफ़ी बड़ा परिवार है देव जी का। और अब ये रस्म हो रही है, और यहाँ पर ये सब लोग मतलब मेरी बुआ सास, मेरी दादी सास जो सामने चश्मा लगाए हुए बैठे ना, ये बहुत ज़्यादा मतलब एज्ड है, ये ये है मेरे दादी सास जो अब नहीं रहे हैं। तो काफ़ी लोग हैं जो इनमें से अब नहीं रहे हैं, तो वो सब अब वीडियो में ही हम उनको देख सकते हैं। मतलब जैसे देव जी की पांच बुआ जी है, उनमें से सिर्फ अभी तीन बुआ जी हैं, दो बुआ जी जो है अब नहीं है। और ये भी देव जी की बुआ जी हैं जो कि अब टीका लगा रही हैं देव जी के। तो अभी ये बुआ जी ही जो है ना मिलने आए थे। अभी मैंने एक ब्लॉग डाला था, उसमें मैंने बताया था कि एक बुआ जी है वो मिलने आ रहे हैं, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, तो वो यही बुआ जी हैं।
ठीक है जी, तो मैं इस तरह से आप लोगों को बताती जाऊंगी कि कौन क्या है, तभी आप लोगों को वीडियो समझ में आएगा, वरना आप लोग बोर हो जाएंगे। और ये जो वाइट सूट में आप देख रहे हैं, ये है मेरी ननद। तो सब लोगों ने मुझसे ये भी कहा था, जब मैंने दो व्लॉग डाले थे और मैंने कहा था मेरी ननद आई हुई है, तो सब लोगों ने कहा था आपने दिखाया नहीं आपकी ननद। तो हाँ जी, यहाँ देख लीजिए, ये है मेरी ननद। और हाँ, और ये जो बुड्ढे से बैठे हैं ना चश्मा लगाए हुए, तो ये है मेरी दादे सास, जो कि बहुत अच्छे थे, मेरा बहुत ध्यान रखते थे। अब तो ये दुनिया में नहीं है, और पर ये थे बहुत अच्छे, नेचर वाइज बहुत ख्याल रखते थे। जब मेरा शादी होके मैं आई थी तो बड़ा प्यार से रखते थे <laughs> मुझे। वही कहते ना, मूल से ज़्यादा ब्याज प्यारा होता है, तो मैं पोते की बहू थी ना इनकी, तो इस वजह से मेरा बहुत ख्याल रखते थे। और अब जो है शुरू हो गई है हल्दी की रस्म, तो सब लोग हल्दी लगा रहे हैं दीदी को। तो ये जो अभी हल्दी लगा रहे हैं ये है सबसे बड़ी भाभी जी, मतलब मेरी जिठानी, मतलब ताऊ जी के बेटे की बहू। और ये सबसे बड़े बुआ जी हैं जो अभी हल्दी लगा रहे हैं, पर ये भी अब इस दुनिया में नहीं है। तो यहाँ पे चल रही है हल्दी की रस्म। तो हमारे यहाँ पर जो शादी की रस्में जिस तरह से शुरू हुई है, कहाँ कहाँ इस तरह से शादी की रस्में होती है, मुझे ज़रूर बताना कमेंट्स में, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो हाँ, ये सारी है हमारी फैमिली की, मतलब पांचों बुआ जी, ताई जी, मम्मी जी, भाभियाँ, सब लोग। हाँ, ये सारे मेरे फैमिली मेम्बर्स हैं। हाँ, ये है सबसे बड़े भाभी जी। और ये है मम्मी जी और पापा जी। तो इस रस्म को हमारे यहाँ पे बोलते हैं झोल डालना। हाँ, कुछ कुछ रस्में मुझे सब, मुझे मतलब नाम पता है क्या कहते हैं। जैसे हल्दी की रस्म हो गई, अब इसको बोलते हैं झोल डालना, जो कि सब जोड़े से करते हैं। तो जैसे मम्मी जी पापा जी ने किया है ये, और उसके बाद जो है बुआ जी, फूफा जी, मामा जी, मामी जी, सब लोग करते हैं इस तरह से। और अगर जोड़ा ना हो तो दो लेडीज़ मतलब साथ में कर देती हैं ये जो भी रस्म है ये। और दीदी कैसे थे ना पहले, पतले से। <laughs> मैं स्टार्टिंग से ही मोटी थी और दीदी शादी के टाइम पतले से थे, और अब वो मोटे हो गए हैं। और हमारे यहाँ पे शादियों में ना ये रेड कलर की जो चुनड़ ओढ़ रखी है सबने, तो ये मतलब हर जो भी शुभ काम होता है ना उसमें ये ओढ़नी ज़रूरी होती है। तो कोई भी जैसे शादी का फंक्शन होता है तो इसमें सब लोग ये ओढ़ते ही हैं। हाँ जी, तो ये है दीदी के बुआ जी और फूफा जी। ये दीदी की सबसे छोटी बुआ जी हैं और फूफा जी हैं।
और ये है देजी के ताऊ जी और ताई जी, जो कि अब मेरे भी ताऊ जी ताई जी है। <laughs> और हाँ तो ये रस्म इस तरह से होती है। आदमी लोग जो जेंट्स लोग हैं, वो तो ये जो दही और पता नहीं क्या चीज़ से ये बनाया हुआ होता है, ये सर में डालते हैं और जो लेडीज़ होती है वो लगाती है। तो इस तरह से ये रस्म होती है। और ये है मेरे छोटे जेठ जी और जेठानी जी मतलब ताऊ जी के छोटे बेटे और उनकी wife. तो ये है मेरे जेठ जी और तो आज आप लोगों को दिखाने के बहाने मैंने भी <laughs> दोबारा ये देख लिया है वीडियो मेरी शादी का और मैंने बहुत साल बाद आज शादी का वीडियो देखा है। और बच्चों ने भी आज मेरे साथ ही देखा है। काफ़ी दिन बाद तो बच्चों को भी खूब हँसी आई सबको देख देख कर और काफ़ी लोगों को हमने मिस भी किया जो हमारे बीच में नहीं रहे हैं। और हाँ ये है मेरी बड़ी जेठानी और जेठ जी। तो देजी की शादी में सब पूरा परिवार था और अभी काफ़ी लोग जो है उसमें से वही है कि नहीं है तो उन लोगों को सिर्फ हम वीडियो में ही देख लेते हैं, याद कर सकते हैं। पर ये बात अच्छी होती है वीडियोस की कि जो लोग अब नहीं हैं उनको हम देख सकते हैं। तो बस अब ये रस्म हो गई है और हाँ जी तो हल्दी लग चुकी है लड़के को और अब है खाना जो कि दावत दी जाती है मतलब शादी से पहले लड़के वालों की तरफ से सभी रिश्तेदारों को, सभी जानने वालों को, पहचानने वालों को जो दावत दी जाती है वो चल रही है। तो ये देखिए काजू कतली, रसमलाई, क्रीम चॉप, पूरी <laughs> और ना ये सब चीज़ें देखने में मतलब शादी जिसकी होती है ना वो खाने के मज़े बिल्कुल भी नहीं ले सकता है, ना ही फैमिली वाले मज़े लेते हैं। खुद के घर में अगर शादी हो तो दूसरे लोग ही मज़े लेते हैं। ये मैंने बहुत मतलब हर जा हर बारी मैंने ये चीज़ नोटिस की है। मतलब मेरे घर में जैसे मेरी ननद की शादी थी तो मैंने अच्छे से कहीं भी खाना नहीं खाया, मतलब सबके साथ मैंने एक एक बाइट लिया होगा। और जैसे मेरी खुद की शादी थी तो मुझे भूख ही नहीं लगी थी, और जैसे मेरे देवर जी की शादी थी तो भी मैंने अच्छे से खाना नहीं खाया था। खाना खाने का मज़ा जो है ना वो दूसरे की शादी में ही आता है। तो बस यहाँ पे चल रहा है खाना। और अब ये नेक्स्ट डे, जिस दिन खाना हो गया था उसके नेक्स्ट डे जो है सुबह का ये सीन है। और देजी बन गए हैं अब दूल्हा, और ये भाभियाँ यहाँ पर काजल लगाती है दूल्हे को, शीशा दिखाती है, मतलब ये एक तरह का वो होता है, नेक चार हमारे यहाँ पे बोलते हैं। तो जो बड़ी भाभियाँ होती है वो दूल्हे को एक तरह से तैयार करती है और उनको उसका नेग मिलता है। तो जैसे देजी की शादी में उनकी भाभियों ने किया था और जब मेरे देवर जी की शादी थी तो ये नेक मैंने किया था।
नहीं, मैंने क्या, हम तीनों भाभियों ने मिलके किया था और ये फिर उनको गिफ्ट भी मिलते हैं। तो पापा जी ने यहाँ पर इनको एक एक रिंग दी है। और हाँ मतलब शादी में <laughs> ये फ़ायदे भी होते हैं। तो दोनों भाभियों को रिंग मिली है और जब मेरे देवर जी की शादी थी तो मुझे गोल्ड का सेट मिला था। तो ये मज़े होते हैं भाभियों के, अगर देवर की शादी हो तो। और ये है हमारे पापा जी जो अब इस दुनिया में नहीं है और ये येलो कलर के सूट में जो आप देख रहे हैं, ये है मेरी ननद। और ये अब जो तिलक कर रही हैं, ये है मेरी बड़ी ननद, यानी कि ताऊ जी की बेटी। मेरे एक ही ननद है और ये देजी के ताऊ जी की बेटी है। तो ये भी अब इस दुनिया में नहीं है। ये भी कोरोना की जो सेकंड लहर आई थी, नहीं, फ़र्स्ट हाँ फ़र्स्ट में जो है ये भी एक्सपायर हो गए थे, बड़ी काफ़ी छोटी उम्र में ही। तो काफ़ी लोगों को जो है हम खो चुके हैं अभी। तो हाँ बेटियों को भी और जो है इस टाइम जब तिलक होता है तो गिफ्ट मिलते हैं। तो दीदी को भी रिंग मिली है और अब मम्मी जी खिला रही हैं बेटे को खाना। तो ये भी हमारे यहाँ पर एक नेग होता है। मतलब जब बारात चढ़ती है तो माँ जो है बेटे को और खाना खिलाती है। तो ये मम्मी जी जो देव जी को खाना खिला रही है, पानी पिला रही है, शगुन होता है मतलब चाहे एक दो बाटी खिलाए तो ये भी शगुन होता है, नेक चार होता है हमारे यहाँ पे। मैं ये वीडियो शेयर तो कर रही हूँ, फिर मुझे डर भी लग रहा है, <laughs> पता नहीं आप लोगों को पसंद आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि वही है ना कि आप सब लोग इन सब लोगों को जानते नहीं हैं। तो जिन लोगों को हम नहीं जानते उन लोगों का आप सिर्फ मुझे जानते हैं, देव जी को थोड़ा बहुत जानते हैं, तो फिर ऐसा लगता है कि यार क्या देख रहे हैं, पर चलो कोई नहीं, मेरा मन था। और ये देखिए, ये है हमारा पुराना किचन। जो लोग कहते हैं ना कि आपने अपना नीचे का घर नहीं दिखाया, तो ये जो घर है वो नीचे का ही है और ये मेरा पुराना किचन है। तो अभी जो है देव जी जो देवी देवता जो भी होते हैं घर के, उनकी, उनको हाथ जोड़ रहे हैं क्योंकि अभी बारात जो है रवाना होने वाली है। और ये है हमारा पुराना मंदिर। और यहाँ पर जो है अब सब लोग तिलक कर रहे हैं देव जी को। जो भी देव जी से बड़े हैं सब लोग तिलक करेंगे, इनको पैसे देंगे। तो इस टाइम खूब कमाई होती है दूल्हे के। <laughs> तो ये है देव जी की बुआ जी की बेटियाँ, हाँ दोनों बुआ जी की बेटियाँ हैं देव जी की। तो देखा जाए तो हमारा खूब बड़ा परिवार है, मतलब पांच तो देव जी की बुआ जी है, पांच ही देव जी के मामा जी हैं और तीन देव जी की मौसी हैं। तो इस तरह करके हमारा खूब बड़ा परिवार है।
तो बस अब तिलक हो गया है और गाड़ी आ गई है। यहाँ पर दीदी कर रही है, यानी कि मेरी ननद कर रही है, देजी की नज़र उतार रही है, दूल्हे की अब नज़र उतर रही है कि भाई दूल्हे को नज़र ना लग जाए। भाई तैयार हो गया है दूल्हा <laughs> अच्छा लग रहा है तो नज़र उतार रही हैं सब लोग। और अभी रवाना होने वाली है बारात, मतलब दीदी जा रहे हैं मुझे लेने के लिए। तो जैसे मतलब दूल्हा रवाना होता है, पहले वो जाता है मंदिर और अब दीदी आ गए हैं मंदिर, सबका आशीर्वाद लेंगे देवी देवताओं का और फिर बारात चलेगी आगे। तो यहाँ पर हम्म, यहाँ पर बुआ जी हैं दीदी के साथ और दीदी की एक फ्रेंड है, मेरी ननद है। और उसके बाद जो है सब लोग आ गए थे ताऊ जी के घर, वहाँ पे खाना खिलाया दीदी को और फिर बारात रवाना हो गई। और अब पहुँच गए हैं गेस्ट हाउस, यानी कि मेरे मायके, हाँ <laughs> मेरे मायके मतलब आ गए हैं दीदी मुझे लेने के लिए। तो ये गेस्ट हाउस में नाश्ता हो रहा है बारात का, सब लोग मज़े कर कर के खा रहे हैं। दूल्हे को तो यार फिर भी खाने को मिल जाता है, दुल्हन के तो बेचारी को <laughs> वही है कि एक अंदर से घबराहट सी रहती है, रहता ही है, मतलब शादी होती है उस दिन कुछ भी खाने का मन नहीं करता और डर सा लगता रहता है, पता नहीं क्या होगा, कैसे, मतलब सारी चीज़ें। क्योंकि वही है यार, एक मतलब अपना घर छोड़कर एक अनजान लोगों के बीच में जाना जिनको आप बिल्कुल भी नहीं जानते हो, और तो वो एक डर भी रहता है, एक्साइटमेंट भी रहती है, सारी चीज़ें होती हैं। तो लड़के को तो फिर भी खाने में मज़े आते हैं, दुल्हन को तो कुछ मज़े नहीं आते हैं खाने में। और बस वही डर रहता है कि सब कुछ अच्छे से हो जाए, कोई कुछ कमी ना निकाल दे, तो वो सारी चीज़ें रहती है। और ये देखिए, ये ब्लैक पैंट और चेक शर्ट में जो घूम रहा है वो मेरा भाई है, बेचारा इधर से उधर हो रहा है। काफ़ी छोटा था मेरा भाई उस टाइम जब मेरी शादी हुई थी, टेंथ में पढ़ता था वो। और ये देखिए नाश्ता, समोसे, मिक्सचर, काजू कतली, रसमलाई, काफ़ी कुछ था। हर बाप करता है यार अपनी बेटी की शादी में, कोशिश करता है हर बाप की अच्छे से अच्छी अपनी बेटी की शादी करे। बस उसके बाद वो वही यही चाहता है कि जितना अच्छा, जितना मन से वो शादी कर रहे हैं, उतना ही उनकी बेटी को खुशी मिले, प्यार मिले। तो नाश्ता वगैरह हो गया है बारात का और अभी जो है ये सब लोग गेस्ट हाउस में ही है। और देव जी को देखिए कपड़े चेंज किए हैं, ये जब वहाँ से मतलब अपने शहर से रवाना हुए हैं तब इन्होंने कोट पैंट डाला और यहाँ आने के बाद इन्होंने चेंज और किए हैं। <laughs> मतलब अब इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आ, मतलब इतना शौक़ नहीं रहा इनको कपड़े वपड़े बदलने का करने का। तो सब लोग हँसी भी उड़ाते हैं कि तुम माँ बेटियों ने ना इनके सारे शौक़ ख़त्म कर दिए। जी को पहले बड़ा शौक़ था तैयार होने का और मतलब अलग अलग कपड़े पहनने का। तो ये जब वहाँ से आए तब कोट पैंट पहन रखा था और फिर इन्होंने शेरवानी डाल ली थी। और हाँ जी, ये देखिए, ये है मेरा लहंगा और ये है मेरी शादी का गोल्ड जो कि मुझे डला है देवजी और की तरफ़ से। तो हाँ काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट भी किया था जब मैंने अपना ज्वेलरी कलेक्शन दिखाया था तो कि आपने अपना गोल्ड का कलेक्शन भी दिखाओ तो ये है जी गोल्ड। अभी तो मैं आप लोगों को दिखा नहीं सकती, दोबारा वीडियो में ही देख लीजिए क्योंकि मेरे पास है नहीं, सब बैंक में रखा हुआ रहता है, कोई घर पे नहीं रखता। तो ये सारा गोल्ड डला था और ये देखिए, अब देव जी फिर से रेडी हो गए हैं, शेरवानी डाली और ये सारे देव जी के फ्रेंड्स हैं। इस, यहाँ, ये सब देव जी के क्लोज फ्रेंड्स हैं। और ये जो देव जी के जस्ट पास में खड़े हैं, मोटे से है ना जो, डालमिया भैया नाम इनका, ये अभी इस दुनिया में नहीं रहे, ये भी कोरोना में जो है एक्सपायर हो गए थे। तो देव जी को बड़ा दुख लगा था यार, किसी का कुछ भी पता नहीं चलता आजकल की कब लाइफ है, कब है, कब ख़त्म हो जाए। मतलब आज मैंने वीडियो देखा ना तो मुझे पता चला कि कितने लोगों को खो दिया हम लोगों ने। खैर चलिए, अभी अच्छी चीज़ देख रहे हैं तो अच्छी अच्छी बातें करते हैं। और यहाँ सबका डांस चल रहा है, <laughs> बारात वाला डांस। डांस आता किसी को नहीं है <laughs> लड़कों को, बस सब इधर उधर टांग मार रहे हैं, हाथ मार रहे हैं। और मैं और गुड्डू और बुलबुल जो है इतनी हँसी उड़ा रहे थे क्योंकि हम तीनों साथ में ये वीडियो देख रहे थे।
पीछे कर लो थोड़ा सा। आया
भैया भी ऐसे डांस करता
डांस इनहेरिटेड रेट ये मैंने बहुत पहली बार सुना है यार। यार ये मैंने सोचा नहीं था।
वो सिखा रहा है देखो ऐसे करते
ऐसे नहीं लग रहा कोई पतंग खींच रहा है। अरे पतंग खींचो कटना आ रही है। ये डांस कर रहा है। मारो इनको मारो। मुझे नहीं इनको मारो। यार इनका फनी डांस डालना यार।
टाई पेन।
ओ ये माइकल जैक्सन बन रहा है।
कंपटीशन चल रहा है वो कह रहा मैं
अरे दादाजी कह रहे ए ए ए चलो चलो ए हाँ चलो बस होगी। ये देखो दादाजी की।
तो गुड्डू और बुलबुल ने इतनी हँसी उड़ाई है सबकी <laughs> डांस करने वालों की, और सबसे ज़्यादा मजाक उड़ा मेरे देवर जी का, जिन्होंने सूट डाल रखा है, तेरे नाम कटिंग करवा रखी है, जिन्होंने हेयर कट करवा रखा है, उनके डांस की सबसे ज़्यादा हँसी उड़ाई जा रही है। तो बस यहाँ पर दीदी पहुँच गए और ये मेरी मम्मी है। तो ये जो है दूल्हे का सास यहाँ पर वेलकम करती है, तिलक करती है और और भी काफ़ी मतलब नेकचार होते हैं यहाँ पे, जैसे नाक खींचना दूल्हे की, तिलक करेंगी पहले और मुँह मीठा कराएँगी दूल्हे का और फिर नाक खींचेगी सास जो है। तो ये मेरी मम्मी है। और ये जो ब्लू कलर की ड्रेस में आप देख रहे हैं, स्काई ब्लू कलर की ड्रेस में, ये है देजी की बुआ की बेटी। और यहाँ पे पता नहीं देजी क्या नहीं लगा के आए, कुछ मिस कर दिया है उन्होंने। <laughs> तो वही ढूंढ रही है मेरी मम्मी। दीदी कितने मासूम से, कितने सीधे से लग रहे हैं ना इसमें, <laughs> पर है नहीं बिल्कुल भी। वही है कि इस टाइम मतलब लड़कों को भी घबराहट तो होती है, शक्ल पे उनकी दिखती है, जितनी लड़कियों को ज़्यादा होती है घबराहट शादी के टाइम, और लड़कों को भी थोड़ी बहुत होती है, तो वो भी उनके चेहरे पे दिखती है। तो यहाँ पर जो है ये कुछ मस्तियाँ मजाक चल रहे हैं, स्प्रे कर दिया है पीछे से दीदी के दोस्तों ने सब पे। तो ये सास जो है जवाई को उतारती है, चौकी से अंदर लाती है। और ये है मेरी मामी जी, तो ये भी अब वही पर वही जो है दीदी का दिखा रही है उनको, काजल डाल रही है, शीशा दिखा रही है। तो ये सब हमारे यहाँ पर रीति रिवाज होते हैं इसी तरह से हमारे राजस्थान में। तो कहाँ कहाँ पर ये होते हैं मुझे ज़रूर बताना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि आपके वहाँ भी ऐसे ही रीति रिवाज होते हैं क्या। <laughs> और अब होगी मेरी एंट्री। हाँ जी, तो ये आ गई हूँ मैं। तो यहाँ पर जो है दुल्हन को फेंकना होता है, एक लड्डू बनाया हुआ होता है और वो फेंकती है दुल्हन। तो बस मैं एक बारी के लिए आई हूँ यहाँ पे और फिर बस दो सेकंड में ये लड्डू फेंक के और फिर मैं चली जाऊँगी। तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग रीति रिवाज होते हैं। कहीं पर ये होता है कि दुल्हन जो अपना चेहरा नहीं दिखाती, बस वो पीछे से ही लेडीज़ आगे खड़ी रहती है, वो पीछे से आती है और लड्डू फेंक के चली जाती है। पर हमारे यहाँ पर रीति रिवाज ऐसा होता है कि नहीं, दुल्हन एकदम जो है सामने आती है, फिर लड्डू फेंकती है और फिर मतलब ये पूरा होता है जो भी कार्यक्रम होता है। <laughs> तो यहाँ जी ये सब लोग देजी के मतलब हमारे रिश्तेदार हैं, कुछ देजी की भांजियाँ, भतीजियाँ और कुछ बहनें हैं देजी की। ये फूफा जी हैं बीच में जो खड़े हैं और कुछ मामा जी की बेटियाँ हैं। ये जो पिंक लहंगे में दिख रही हैं आपको, ये मेरी ननद है। तो अब आ गई है मेरी मामी मामी जी। तो ये होता है, ये भी एक रस्म होती है यार, जो जब दूल्हा स्टेज पे आ जाता है तो उसके बाद जो है ये रश, रस्म कराई जाती है। और इसको क्या बोलते हैं मुझे नहीं ध्यान है इतना। और यहाँ पर अब जी वेट कर रहे हैं दुल्हन के आने का। तो अब होगी मेरी एंट्री। और ये हाँ ये बैठे मेरे जेठ जी जिन्होंने वाइट कलर का ड्रेस पहना है। इनकी शादी में सबने खूब हँसी उड़ाई थी। <laughs> मतलब सब इनको कह रहे थे कि ये बिल्कुल जेठालाल जैसे लग रहे हैं। <laughs> तो उसके बाद जो है भाई साहब ने ये ड्रेस पहनना ही छोड़ दिया था। मतलब जो वाइट कलर की ड्रेस पहने हुए बैठे ना वो। तो हाँ जी, अब हो गई है मेरी एंट्री। और शादियों में ये सब चलता ही रहता है, मतलब कोई किसी का मजाक उड़ाता है, कोई किसी के डांस का मजाक उड़ा रहा है। मेरा भी खूब मजाक उड़ाया गया था। दीदी ने कहा ओहो तू कितनी एकदम धीरे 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 आ रही थी। आ, कुछ तो मेरा लहंगा भी भारी था और कुछ जो है दीदी मुझे, मेरी जो ये बड़ी बहन है, ये देखिए मेरी बड़ी बहन है जिन्होंने रेड कलर का लहंगा पहन रखा है। तो ये है मेरी बड़ी दीदी, रियल सिस्टर, हम दो बहनें हैं। तो दीदी मुझे बोल रहे थे कि नहीं बिल्कुल धीरे धीरे चलना, और मैं भी जो है ना सारी चीज़ दीदी से पूछ पूछ के कर रही थी कि अब चलूँ, अब रुकूँ, अब चलूँ, अब रुकूँ। और <laughs> अब मैं जब ये देखती हूँ ना तो मुझे इतनी हँसी आती है कि मैं क्या एक एक चीज़ दीदी से पूछ के कर रही थी। ये दीदी का बेटा है जिसने वाइट शेरवानी डाल रखी है, मतलब कि मेरा भांजा। दीदी के दो बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। तो उनसे कभी आगे मैं व्लॉग में आप लोगों को मिलवाऊंगी। और ये पीछे मेरी चाची हैं। तो ये है हमारा दुल्हन वाला गेटअप। और पल्लू जो है मेरी पार्लर वाली ने बिल्कुल भी अच्छे से सेट नहीं किया था, क्योंकि मेरा जो शादी का लहंगा था वो बहुत ज़्यादा हैवी था, तो उससे अच्छे से सेट ही नहीं हुआ। और ये है मेरी मौसी की बेटी जो बॉय कट में खड़ी है। तो एक तरफ मेरी दीदी खड़ी है, एक तरफ मेरी मौसी की बेटी है। तो पूरा मैं जो है शादी का वीडियो आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाऊँगी, बस मैं जो है वरमाला तक ही आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँगी, क्योंकि जो थर्ड सीडी है जिसमें कि फेरे और विदाई है ना, वो देव जी ने कहीं छुपा दी थी और वो ऐसी छुपाई उन्होंने कि वो आज तक मुझे मिली नहीं है। <laughs> अगर कहीं से कभी मिल जाएगी तो मैं आप लोगों के साथ विदाई और फेरा भी, फेरे भी शेयर करूँगी। आज के लिए बस इतना ही। और वो दीदी ने क्यों छुपाई, क्योंकि मैं जब भी विदाई देखती हूँ ना अपनी शादी की तो मैं बहुत रोती हूँ, तो इस वजह से दीदी ने उसको छुपाई दिया <laughs> और ऐसी जगह छुपाया कि वो आज तक मुझे मिली नहीं। तो ये था मेरी शादी का वीडियो। अगर पसंद आया हो तो एक लाइक।